हेलो फ्रेंड्स, ये हमारा coreldraw में लोगो डिज़ाइनिंग का दूसरा वीडियो है। पहले वीडियो में हमने इस लोगो को बनाया था और अब इस वीडियो में हम इस लोगो को बनाएंगे। ये भी आपको मुश्किल लग रहा होगा, पर ये भी पहले वाले लोगो की तरह बहुत ही आसान है और इसको अच्छे से सीखना है तो आपको वीडियो लास्ट तक देखना होगा। तो चलो शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने एक पॉलीगॉन लिया और इसको यहाँ पर बना लिया। यहाँ से ऑब्जेक्ट की विड्थ को कॉपी किया और यहाँ नज डिस्टेंस में पेस्ट कर दिया। प्लस से इस ऑब्जेक्ट की कॉपी ली और राइट एरो की से इसको राइट साइड अलाइन कर दिया। ये प्रॉपर अलाइन इसलिए हुआ क्योंकि हमने ऑब्जेक्ट विड्थ को कॉपी करके नज डिस्टेंस में पेस्ट किया था। अब नज डिस्टेंस को दो से डिवाइड कर देना है और इसे प्लस से कॉपी करना है और लेफ्ट एरो की प्रेस करनी है, जिससे ये इन दोनों के मिडल में आ जाएगा। अब ऑब्जेक्ट की हाइट को कॉपी करना है और नज डिस्टेंस में पेस्ट कर देना है और फिर चार से डिवाइड कर देना है। अब इस मिडल वाले पॉलीगन पर क्लिक करके तीन बार डाउन एरो की प्रेस करना है। अब ये नीचे प्रॉपर अलाइन हो गया। अब पेन टूल लेते हैं और इसको यहाँ से ड्रॉ करते हैं और यहाँ तक ले जाते हैं। फिर इसको इस तरफ लाकर इस कॉर्नर से अलाइन करते हैं और स्केप से इसको रिलीज़ कर देते हैं। अब यहाँ से भी पेन टूल से एक लाइन ड्रॉ करते हैं और इसको यहाँ पर क्लिक करके स्केप से इसको रिलीज़ कर देते हैं। अब इनको सेलेक्ट करते हैं और कंट्रोल एक्स से इनको कट कर लेते हैं। अब इन पॉलीगन्स की बीच की लाइनों को वर्चुअल सेगमेंट डिलीट टूल से डिलीट कर देते हैं। अब जिन लाइनों को मैंने कट किया था कंट्रोल we से उनको पेस्ट कर लेते हैं। अब प्लस से इसको कॉपी करते हैं, इसके मिडल पॉइंट को यहाँ पर सेट करते हैं, कंट्रोल प्रेस करके एक सौ बीस डिग्री पर रोटेट कर देते हैं। फिर प्लस से कॉपी करते हैं, इसके मिडल पॉइंट को भी यहाँ पर सेट करते हैं और इसको भी कंट्रोल प्रेस करके एक सौ बीस डिग्री पर रोटेट कर देते हैं। अब कंट्रोल ए से इसको सेलेक्ट करना है, फिर विंडो में जाकर डॉकर्स में जाकर कॉर्नर पर क्लिक करना है। यहाँ फिलेट पर क्लिक करके इसका जो रेडियस है वो बारह एम एम कर देना है और उसके बाद अप्लाई। अब यहाँ स्मार्ट फिल लेना है और इन सभी में कलर फिल कर देना है। फिर सारे कलर ऑब्जेक्ट्स को सिलेक्ट करके कंट्रोल एक्स कर देना है और फिर कंट्रोल ए करके इसको डिलीट कर देना है। अब यहाँ कंट्रोल we करना है, जिससे जो हमने कट किया था वो पेस्ट हो जाएगा। अब यहाँ एक सर्कल लेना है, और फिर इंटरेक्टिव फिल टूल से सर्कल में कलर ड्रॉ करना है। अब एट्रीब्यूट आई ड्रॉपर टूल लेना है और यहाँ से सैंपल लेकर यहाँ पर फिल कर देना है। और अब इन सभी कलर्स की डायरेक्शन को प्रॉपर अलाइन कर लेना है। अब ये लोगो कंप्लीट हो गया है। कैसा लगा आपको ये ट्यूटोरियल? ऐसे ही और वीडियोस के लिए वीडियोस को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए लोगो के साथ। Thanks for watching.